कॉंग्रेस ने अपनी एपिस्मेंट की पॉलिटिक्स को चुनाव जितने का हत्यार बनाया। इसके खिलाब हम सालों से संगर्ष कर रहे थी। 2014 से नरेंद्र मोदीजी ने डेवलप्मेंट का एजंडा जनबानस के बीच में सेट भी किया और उसके आधार पर चुनाव की देश में सुरुआत हुए। कॉंग्रेस को बहुत तकलिप पड़ रही है डेवलप्मेंट के एजंडे पर विकास के एजंडे पर चुनाव लड़ने में लगातार वो प्राजीत हो रही है। फिर से एक बार एपिस्मेंट के पॉलिसी के आधार पर वो आगे बढ़ना चाहती है। चिदंबरम ये नहीं कहते हैं कि C.A. में क्या बुराई हैं। हम C.A. हटा देंगे। क्यों हटाना है? क्योंकि उनको अपनी माइनोरिटी की पोलिटिक्स करनी है, माइनोरिटी वोट बैंक को मजबूत करनी है। भारती जनता पार्टी अपने सिद्धानतों पर अटल है। हम किसी के साथ अन्याय नहीं करेंगे, सब के साथ न्याय करेंगे, परन्तु तुरुष्टी करन भी किसी का नहीं करेंगे। इस निती पर हम आगे बढ़ रहे हैं और CAA से इस देश में बहुत बड़ी तादाद में पडोसी देशों से आये हुए religious minority, हिंदू, बाउद, जाइन, सीख, इस सभी को नागरिक्ता मिलती हैं, सुरक्सा मिलती हैं, मैं नहीं समत्ता इसे कॉंग्रेस को क्या पत्ती हैं। CAA से किसी का नागरिक्ता जाना नहीं है, ये भ्रानती फिला रहे हैं और एपिस्मेंट की politics करकर चुनाव जीतना चाहते हैं। कि आपका ए इरादा कभी पूरा नहीं होने वाला है, देश की जनता अब कॉंग्रेस पार्टी को भली भानती जान चुकी हैं। जहां तक तिन कानून का सवाल है, चिदंबरम स्वयम कमिटी में थे, उन्होंने कई बार ए तिन कानूनों के बारे में कमिटी में के चर्चा करते हैं। काफी अच्छे सुझाव भी दिये, सराना भी किये। तीन कानून से देश की क्रिमिनल जस्टिस सिस्टिम दुनिया में सबसे आधुनीक बनेगी और तीन साल में ज़्यादा से ज़़ा हरे एक व्यक्ति को नियाए मिलेगा। कॉंग्रेस नहीं चाहती कि इनके सामने जो करप्षन के मुद्दे हैं, करप्षन के केस हैं, वो कभी भी अंजाम तक पहुँचे। उनको नियाय लंबित हो, उसमें इंट्रेस्ट है, मगर भारतिय जनता पार्टी की पॉलिसीस पष्ट है, नरेंद्र मोदी जी की पॉलिसीस पष्ट है, हर नागरिक का कम से कम समय में नियाय पाने का समवेधिन अधिकार है, वो देने के लिए हम कटिबद है, कॉंग्रेस ना सत्ता पर आनी है ना इनको ये फैसले करने हैं। मैं देश की जनता को अस्वस्त करना चाहता हूँ। CAA रहने वाला है, तीन कानूनों का इंप्लिमेंटेंशन भी होने वाला है और हर नागरिक को तीन साल के अंदर नियाय मिलने की वियोस्ता सुनिश्चितोगी। और हर सरणार्थी को नागरिक्ता भी मिलेगी, इसमें कोई संदे ही रखने की जरूरत नहीं है। और मैं तो कॉंग्रेस के निताओं को सला भी देना चाहूंगा। कि बहुत बार हार चुके आप चुनाओ, एफिस्टमेंट की पॉलिसी से बाहरा आईए।